देश के थल सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे ने युवा इंजीनियरों से सक्रिय भूमिका निभाने और सेना व देश की क्षमता विकास में योगदान देने का आग्रह किया। इसके लिए उन्होंने युवाओं को अनुसंधान व इनोवेशन पर जोर देने का आह्वान किया ताकि देश को आधुनिक प्रौद्योगिकी के मामले में आत्मनिर्भर बनाया जा सके।
गुरुवार को विश्वेश्वरैया राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान का बीसवां दीक्षांत समारोह संस्थान के सभागृह में आयोजित किया गया। सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे ने एक वीडियो संबोधन के जरिए दीक्षांत भाषण दिया। समारोह में सीएसआईआर के पूर्व महानिदेशक डॉक्टर रघुनाथ माशेलकर, संस्थान के निदेशक डॉक्टर प्रमोद पडोले प्रमुख अतिथि के रूप में उपस्थित थे। सेना प्रमुख जनरल पांडे ने कहा कि भारत का सुरक्षा तंत्र विवादित सीमाओं की ऐतिहासिक चुनौतियों और साइबर अंतरिक्ष और विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के नए क्षेत्रों में उभरते खतरों के संयोजन से परिभाषित होता है। भारत के पड़ोस में विरोधी और परमाणु शक्ति संपन्न देश है। एक पड़ोसी का क्षेत्र अस्थिर है। गलवान घाटी की संघर्ष समिति पिछले दो साल में चीन के साथ हमारी उत्तरीय सीमाओं पर घटनाक्रम ने हर समय आधुनिक कुशल और प्रौद्योगिकी के लिहाज से सशक्त सशस्त्र बलों को बनाकर रखने की जरूरत को रेखांकित किया है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.